पिछले दो दिन से याने कल और आज बंबी के बहुत सारे न्यूस पेपर में ये खबर छपी है जिसमें ये बताया गया है कि बोरी वली में एक 15 साल की लड़की जो नहाने गई थी उसकी डैथ हो गई और ये पूरा डीटेल उसमें बताया गया है इसलिए बहुत अरजनसी म मैकसिमम लोगों के पास शेयर करो क्योंकि इसमें कई लोगों की जान बच सकती है और कई परिवारों के जिंदगी तबाह होने से बच सकती है क्योंकि उसमें से एक विक्टिम मैं भी हो सकता था मैं आपको एक इंसीडेंस बताता हूं और पहले तो बूमी का बताता हूं कि इस वीडियो बनाने के पीछे चकर क्या है यह जो महानगर गैस लिमिटेड का पाइपलाइन से गैस हमारे कीचन में प्रॉइड किया जाता है उह में उस कंपनी का कोई दोश नहीं है यह उनकी ड्यूटी है सिलिंडर के बदले pipeline से हम लोग गैस लेते लेकिन जो contractor इसको fit करने आते हैं वो हमें कहते हैं कि आप इसका गीजर भी लगवा लो जिससे आपको पानी गरम करने का जो खर्चा है electricity का वो कम हो जाएगा और वही गलती मैंने की हमारे society में शायद सब लोगों ने की होगी हमने ग गीजर लगाया कई टाइम तक लंबे अरसे तक वह चलता रहा वन फाइंडे जब सुबह से लेकर शाम तक मेरा बेटा जिसकी उमर तब 14 साल थी वो क्रिकेट खेलकर आया पूरा ठका हुआ था वो नहाने के लिए बातरूम में गया 15-20 मिनिट के बाद पता नहीं क्यूं मै मैं और मेरी वाइफ यही इसी जगा पर बेटरूम में बात करते हुए बैठे थे तो हमको ऐसा लगा कि सम्टिंग इस रॉंग हमने हमारे बेटे को यहीं से आवाद लगाई राज आरी ओके तो उसने का हां लेकिन उसकी आवाज में मुझे कुछ अजीब सा फिल हुआ मैं और मेरी वाइफ उठकर बात रूम के सामने जाके कड़े हुए और उसका दर्वाजा नौक किया तो उसने कुछ जवाब नहीं दिया तो मैं और टेंशन में आ गया तो मैंने उसको पुछा कैनी ओपन दी डोर तो उसने का हां लेकिन तब तोक उसकी वाल्यूम लेवल और डिंजर्स था मेरा बेटा पूरी तरह बेहोश रह चुका था उसके बिल्कुल होश नहीं था हम लोग उसको फटा फट बहार लेकर आए खुली हवा में इसी बैड पर उसको रखा डॉक्टर विनो सकरानी को फोन किया विनो सकरानी को तुरंद उसको हॉस्पिटल लेक और उसने मुझे एक ही सवाल पूचा तुम तुमारे घर में गैस गीजर इंसाइड बातरूम कैसे लगा सकते हो तब मुझे कुछ समझ में नहीं आया तो मैंने उनको पूचा एक्च्वल बात क्या है तब यह जो घटना कल और आज तमाम नियूस पेपर में उस लड़की क यह सेम सिच्वेशन आमारे साथ में होने वाला था जब गैस का गीजर बंद बातरूम में फिक्स किया जाता है तो ऑक्सीजन का इस्तमाल वो कर लेता है लेकिन कार्बन डाक्सेड रिलीस करता है जिसलिए जिसकी वज़ए से कार्बन मोनोकसेड भारी संक्या में आपके ब है और डेत नहीं हुई और आपका नसीब अच्छा रहेगा वो बज गया तो भी ओपैरलिस पैरलिस उसको हो सकता है और ये बहुत दिंजरस बात है मेरा बेटा तो स्पोर्ट्समन है भगवान की महरबानी है कि मेरा बेटा बज गया और ये गीजर हमने तुरन निकलवा ल मैं महानदर गैस के उपर केस करूंगा लेकिन बाद में मुझे उनका मैनियल पढ़ने के पता चला दे नेवर अलाव दे नेवर अप्रूव फिक्सिंग गैस गीजर इंसाइड दी हाउस तो उन्होंने कहा कि अगर आप कंप्लेंट करेंगे हम ही आपके किलाव कंप्लेंट की डेथ हो सकती है फिर उनको पैरलेसिस हो सकता है के बी सी में अमिताब बच्चन जी के सामने एक पार्टिसिपेंट आई थी जिन्होंने अपने बच्चे को उस प्रोग्राम में लाया था इट वाल सो दी सेम केस इम मॉबाइल बच्चा है नौजवान लड़का है ऐसा ब अपना कोई भी नहीं हुई है तो इसका मुद्ब यह मत समझेगा कि कभी नहीं होगी और उससे भी डेंजरस बात तो यह है कि रोज कार्बन मोनोकसाइड जब आप नहाते रहते आप इनहल करते रहते दीरे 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 इंसान के ब्रेन के ओपर इसका असर होता है और एक इसका बहुत डेंजर आटकवाँ होने बाला है इसका बहुत देंजर आपकवी होनी ओना है आप घ्वस्त प्रेस्ट प्लीस पेँटना टीन टु विदि दि अन्म य। जा थैंक्यु बहुत बहुत श॥्रव क्रिया प्लीस पास ओनोस्तव्स кас